दोस्तों, शरीर को जब पर्याप्त मात्रा में कैल्शियम नहीं मिल पाता तो शरीर में बहुत सी बीमारियाँ पैदा होने लगती है, जैसे कि आप जल्दी बूढ़े हो जाएँगे, साथ ही अर्थराइटिस या फिर गठिया की समस्या हो सकती है। जिन बच्चों को प्रॉपर कैल्शियम नहीं मिल पाता, उनके बड़े होने पर उनकी लंबाई कम रह सकती है। इसके और भी कई लक्षण होते हैं, जैसे कि मेमोरी लॉस होना, हाथ पैरों में ऐंठन की समस्या होना, डिप्रेशन होना, नाखूनों का कमज़ोर होना बार बार फ्रैक्चर होना, हाथ पैर सुन्न होना, कमज़ोरी महसूस होना, जैसे कि आपके ज्वाइंट्स में, मसल्स में पेन होना, दांतों का सड़ना, ड्राई स्किन होना, ऐसी बहुत सी समस्या हमारे शरीर में पैदा होने लगती है। कैल्शियम की कमी से खून में इसकी मात्रा भी गड़बड़ा जाती है, जो कि हाई बीपी की समस्या का कारण बन सकता है। आज मैं आप लोगों के लिए ऐसा घरेलू उपाय बताने वाला हूँ जिसके इस्तेमाल से शरीर में होने वाली कैल्शियम की कमी, थकान, कमजोरी दूर हो जाएगी। साथ ही शरीर में ऐसी फुर्ती आएगी कि बढ़ती उम्र में भी खुद को जवान महसूस करोगे। आपको मैं यहाँ पर तीन घरेलू नुस्खों के बारे में बताऊँगा जिसका सेवन आप कर सकते हैं। तो सबसे पहले रेमेडी को तैयार करने के लिए चाहिए दोस्तों साबूदाना। साबूदाना हमारे शरीर में कैल्शियम के स्तर को बढ़ाता है, मांसपेशियों और हड्डियों को मजबूती देता है। साथ ही साथ इसमें प्रोटीन भी अच्छी मात्रा में पाया जाता है, जो हमारे शरीर को ताकत देता है और साथ ही कमजोरी, थकावट को कम करता है। इसके अलावा हमें लेना है लगभग एक गिलास दूध। अब क्या करना है, लगभग तीन से चार चम्मच की मात्रा में साबूदाने को एक गिलास दूध के अंदर डाल देना है और इसे गैस पर चढ़ा देना है। अब दोस्तों आपको इस दूध को अच्छे से उबालना है, बॉयल करना है। इस साबूदाने को इस दूध में अच्छे तरीके से पकाना है। गैस के फ्लेम को लो रखना है और इसे तब तक पकाना है जब तक साबूदाना अच्छी तरीके से दूध में मिक्स हो जाए और नरम हो जाए। इसे पकाते समय आपको बीच बीच में इसे चलाते रहना है ताकि साबूदाना चिपके नहीं। इस तरह से चलाते हुए इसे पका लीजिए, ये बिल्कुल खीर की तरह बन जाएगा दोस्तों। जब ये खीर की तरह बन जाए, इसमें थोड़ी सी मात्रा में मिश्री मिला दीजिए, आपका ये पावरफुल होम रेमेडी तैयार हो जाएगा। आपको कुछ इस तरह का दिखने को मिलेगा। इस दूध का सेवन आपको सुबह सुबह करना है, खाली पेट। जी हाँ, नाश्ता करने के आधे घंटे पहले, या फिर आप पोस्ट वर्कआउट भी ले सकते हो। एक्सरसाइज करने के बाद, दौड़ लगाने जाते हो या फिर कोई भी फिजिकल एक्टिविटी रखते हो सुबह के समय में, उसके बाद आप इस दूध को पी सकते हो। इस दूध का सेवन बच्चों के लिए जितना फायदेमंद है उतना ही बड़े बुजुर्गों के लिए भी है। बड़े बुजुर्गों के हाथ पैर में दर्द, हड्डियां कमजोर होने की समस्या ज्यादा होती है, तो वे लोग भी इसे रेगुलर ले सकते हैं। इस दूध को पीने से अगर आपके शरीर में कैल्शियम की कमी हो गई है तो वो पूरी तरह से खत्म हो जाएगी, शरीर में कैल्शियम बढ़ेगा। साथ ही साथ उठते बैठते चलते समय आपकी हड्डियों में जो दर्द की समस्या होती है ना, कमर में दर्द होता है, पूरे शरीर में दर्द होता है, अकड़न जकड़न की समस्या होती है, तो उसमें भी फायदा मिलेगा। तो ये पहला उपाय हो गया। इसके अलावा देखिए, ये है दोस्तों गूगल। गूगल एक आयुर्वेदिक हर्बल गोंद है, ये आपको किसी भी आसपास से पंसारी की दुकान में, आयुर्वेदिक दुकान में मिल जाएगा। दोस्तों अगर आपको गठिया, अर्थराइटिस है या फिर हड्डियों से संबंधित रोग काफी सालों से है, आपके जोड़ों में, घुटनों में लचक पड़ता है, घुटनों में गैप हो गया है या फिर लंबे समय से कमर में दर्द रहता है, तो आप गूगल का इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको रोजाना लगभग एक ग्राम की मात्रा में गूगल का गोंद लेना है, और इसे आपको पानी के साथ लेना है। एक ग्राम गूगल गोंद बहुत हो जाता है, इससे ज़्यादा मात्रा में कंज्यूम ना करें और लगातार इसका सेवन लगभग 60 दिनों तक कीजिएगा। अगर आपकी हड्डियों की बीमारी बहुत पुरानी है तो 60 दिनों तक लगातार करने से आपको ज़बरदस्त फ़ायदा देखने को मिलेगा। घुटनों में सूजन है, गठिया, अर्थराइटिस, गाउट की समस्या हो गई है तो उसमें ज़बरदस्त फ़ायदा करता है दोस्तों। इसके अलावा गूगल एक ऐसा हर्बल है जो डायबिटीज़ को क्योर करता है, बीपी को कंट्रोल में रखता है, ब्लड सर्कुलेशन को बेटर करता है। इसके अलावा एक अनाज है जिसे हम फिंगर मिलेट कहते हैं, रागी कहते हैं। ये कई जगह पर इसे मड़ुआ के नाम से जानते हैं। आपके क्षेत्र में, आपके गाँव में इसे किस नाम से जानते हैं, आप कमेंट करके बताइएगा। बहुत से लोग इसे देखते हैं तो कहते हैं भाई ये तो राई है, यानी सरसों का दाना है। लेकिन दोस्तों ये राई यानी सरसों का दाना नहीं है, रागी एक प्रकार का अन्न होता है। हमारे जो बड़े बुज़ुर्ग थे पहले यही मोटा अनाज खाया करते थे, रागी बाजरा वगैरह खाया करते थे। पहले गेहूँ की रोटियाँ नहीं खाई जाती थी। आजकल हम गेहूँ की रोटियाँ खा खाकर हमारे शरीर को बीमार करते जा रहे हैं। सिर्फ़ गेहूँ की रोटियाँ खाते रहने से शरीर में शुगर बढ़ता है। इसलिए आयुर्वेद में कहा गया है कि आप अपने डाइट में मोटे अनाज को शामिल कीजिए और इन्हीं मोटे अनाज में से ये जो रागी है दोस्तों, ये कैल्शियम का खजाना होता है। अगर आपको कैल्शियम की कमी है शरीर में या फिर जोड़ों में, घुटनों में दर्द है, हड्डियों में दर्द की समस्या रहती हो, अगर आपकी उम्र तीस से ज़्यादा है तो रागी का सेवन आपको ज़रूर करना चाहिए। रागी का सेवन बच्चों को भी कराना चाहिए। डेढ़ से दो साल के बच्चों को अगर रागी खिलाएँगे ना अभी से तो उनकी हड्डियाँ मज़बूत होगी, उनका ग्रोथ अच्छे से होगा, शरीर फौलाद बन जाएगा और बुढ़ापे में उनको कभी भी जोड़ों में दर्द, घुटनों में दर्द की समस्या नहीं होगी। तो रागी का सेवन कैसे कर सकते हैं? कई तरीकों से कर सकते हैं। जैसे कि आप इसकी रोटी बनाकर खा सकते हैं, इसका चीला बना दें या फिर इडली डोसा वगैरह बना दें या फिर आप इसका माल्ट बनाकर पी सकते हैं। बच्चों को दे रहे तो माल्ट बनाकर दीजिएगा, बड़े बुज़ुर्गों को दे रहे हैं तो इसकी रोटी बनाकर दीजिए, काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने आपको बताया कैल्शियम को बढ़ाने वाले कुछ आहार के बारे में, होम रेमेडी के बारे में। आप इसका सेवन कीजिए और हमेशा स्वस्थ रहिए। जय हिंद।